हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका Technical Sandeep Guru चैनल में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों, मध्य प्रदेश Abkari Vibhag 2023 में जो वैकेंसी आई है उसमें सामान्य ज्ञान के जो कुछ क्वेश्चन आंसर आते हैं उसके लिए हम इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन निकाल के लाए हैं, उसको हम आज इस वीडियो में दिखाएंगे। तो चलिए दोस्तों, समय न गंवाते हुए क्वेश्चन और आंसर शुरू करते हैं, क्या होगा। तो दोस्तों प्रश्न नंबर पहला आप देख सकते हैं दिया हुआ है, किस धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। ये जो क्वेश्चन आंसर रहेंगे सब दोस्तों टेंथ स्टैंडर्ड के हिसाब से रहेंगे, यानी टेंथ क्लास के जो साइंस होते हैं उसी हिसाब से ये क्वेश्चन तैयार किया हूँ, तैयार किया गया। ओके दोस्तों, क्योंकि Abkari Vibhag में भी टेंथ क्लास के हिसाब से ही साइंस का क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मैथ के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तार्किक जो रीजनिंग है उसके पूछे जाएंगे। ओके, तो पहला क्वेश्चन हम आपको दिखा दिए। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ दोस्तों कि कौन सा ऐसा धातु, धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। Option A sodium, option B mercury, option C copper, option D iron. तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आप सबको मालूम होगा अगर आप टेंथ क्लास के साइंस पढ़े होंगे तो। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सोडियम, यानी option number A is a right answer हो जाएगा। प्रश्न नंबर दो आपके सामने दिया हुआ है दोस्तों कि विद्युत का सर्वोत्तम चालक है। Option A silver, option B lead, option C copper, option D aluminium. तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, यानी विद्युत का सर्वोत्तम चालक यानी जिसमें करंट प्रवाह हो सके वो कौन सा है। तो इसमें आपके सामने ऑप्शन दिया है दोस्तों, ऑप्शन ए सिल्वर दिया हुआ है। ओके, तो सिल्वर is correct answer हो जाएगा। और प्रश्न नंबर तीन दिया हुआ आपके सामने दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे कि सोडा वाटर में नींबू का रस डालते हैं तो बुलबुले निकलने लगते हैं, क्योंकि इसमें होता है जो सोडा वाटर होता है, आप पिए होंगे तो आपको मालूम होगा, सोडा वाटर में जैसे ही अपन नींबू डालते हैं तो उसमें बुलबुले बुलबुले छोड़ने लगते हैं। तो किस कारण छोड़ता है उसको आपको इसमें बताना है। क्षार की वजह से, ऑप्शन ए क्षार, ऑप्शन बी अम्ल, ऑप्शन सी उदासीन, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। ऑप्शन ए यानी क्षार की वजह से उसमें क्षारीय क्षार की मात्रा हो जाती है, जिसकी वजह से वो बुलबुला बुलबुला छोड़ने लगता है। ओके दोस्तों, तो इसको करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option A is right answer हो जाएगा, क्षार हो जाएगा। ओके, प्रश्न नंबर चार आपके सामने दिया हुआ है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे कटे हुए सेब का रंग कुछ देर बाद भूरा हो जाता है, क्योंकि वो वायु से यानी एयर से क्रिया करके बना लेता है। क्या बनाता है, कटा हुआ जो सेब होता है, आप सेब खाए होंगे तो आपको मालूम होगा, तो अटे ये काट देते हैं, एक कट्टा काटते हैं सेब, काटने के बाद उसमें वायु के साथ क्रिया करने के बाद क्या बनाता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए दिया है आयरन ऑक्साइड, ऑप्शन बी दिया है पोटेशियम ऑक्साइड, ऑप्शन सी दिया है एल्युमिनियम ऑक्साइड, ऑप्शन डी दिया है सोडियम ऑक्साइड। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए यानी आयरन ऑक्साइड। ऑक्सीजन के साथ जब क्रिया करता है तो क्या बनाता है? आयरन ऑक्साइड, यानी option A is a right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, ये भी क्वेश्चन आप आसानी से समझ गए होंगे। ओके दोस्तों, अब क्वेश्चन नंबर चार के बाद आता है क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच आपके सामने दिया हुआ है दोस्तों, आप देख सकते हैं चूने में पानी मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? ऑप्शन ए, जो चूना हुआ, चूना आप मार्केट से जब खरीदते हैं तो उसको किसी टॉप या बाल्टी में डालते हैं पानी के साथ, तो कौन सा गैस निकलता है ये आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन है oxygen, option B carbon dioxide, option C hydrogen, option D दिया हीलियम। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आप सबको मालूम होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड। उसमें से जो कार ऑक्सीजन निकलता है वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड। यहाँ इसका करेक्ट आंसर दिया हुआ। ओके दोस्तों, तो चूना चूना में जब पानी डाला जाता है या पानी में चूना डाला जाता है तो उसमें से जो गैस निकलता है वो कौन सा निकलता है? सी ओ टू, यानी कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। ये टेंथ क्लास का क्वेश्चन है साइंस का, और यही पूछा गया था, आप प्रयोगशाला में पढ़े होंगे तो आपको याद होगा। ओके दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर हो जाएगा आपका कार्बन डाइऑक्साइड, यानी option number B is right answer हो जाएगा। अब प्रश्न नंबर छः आपके सामने दिया हुआ है कि हरी मेहंदी में निम्न में से कौन सा पदार्थ पाया जाता है जिसके कारण वह लाल हो जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। जो हरी मेहंदी होती है उसमें कौन सा पदार्थ पाया जाता है जिसके कारण वो लाल हो जाता है? तो ऑप्शन ए लहसुन, option B potassium, option C carbon, option D iron. तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? लासोन हो जाएगा, यानी option number A is right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, लासोन ऐसा एक पदार्थ है जो उसमें मिला हुआ रहता है जिसकी वजह से वो लाल हो जाता है। ओके दोस्तों, ऑप्शन नंबर छः के बाद option number A is right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः के बाद आता है क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात दिया है ऑक्सीकरण अभिक्रिया में क्या होता है। यह अभिक्रिया वाला क्वेश्चन है, आप टेंथ क्लास के साइंस अगर स्टडी किया हूँ तो आपको याद होगा। अभिक्रिया, ऑक्सीकरण अभिक्रिया में क्या होता है? ऑप्शन ए ऑक्सीजन का जुड़ना, ऑप्शन बी हाइड्रोजन का जुड़ना, ऑप्शन सी ऑक्सीजन का अलग होना, ऑप्शन ऑप्शन डी इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना। ऑक्सी तो दोस्तों इसका करेक्ट करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑक्सीकरण अपक्रिया में, तो ऑक्सी ऑक्सीकरण अपक्रिया में ऑक्सीजन का जुड़ना हो जाता है, यानी option number A is a right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर सात के बाद आता है प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर आठ आपके सामने दिया हुआ है दोस्तों, नीले लिटमस पत्र को किस रंग में परिवर्तित कर देता है? ऑप्शन ए सफ़ेद, ऑप्शन बी लाल, ऑप्शन डी काला, ऑप्शन डी बैगनी। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, यानी हो जाएगा आपका लाल। लाल कलर में चेंज कर देता है। नीले लिटमस को किस रंग में परिवर्तित कर देता है? तो लाल रंग में। तो option number B is right answer हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, ये अम्ल और क्षार वाले चैप्टर से था।
प्रश्न नंबर आठ के बाद आता है प्रश्न नंबर नौ। प्रश्न नंबर नौ आपके दिया है कि क्षार लाल लिटमस को करता है, जो क्षार होता है और लाल लिटमस को करता है, क्या करता है? ऑप्शन ए काला, ऑप्शन बी सफ़ेद, ऑप्शन सी नीला, ऑप्शन डी बैगनी। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? नीला कर देता है। Option number C is right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर नौ के बाद आता है प्रश्न नंबर दस। प्रश्न नंबर दस दिया हुआ है कि कटे हुए सेब का भूरा होने के कारण है सेब में उपस्थित होता है। जो कटा हुआ सेब होता है, ये मान लीजिए सेब हो गया और सेब को काट दिए, भूरा होने के कारण सेब में उपस्थित होता है। Option A calcium, option B zinc, option C iron, option D iodine. तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आयोडीन, यानी या आयोडीन हो जाएगा आपका। Option number D is right answer हो जाएगा। कटा हुआ सेब हो जाता है, सेब रहता है, उसमें जो भूरा कलर आने लगते हैं वो आपका आयोडीन के कम, आयोडीन की उपस्थिति के कारण होता है। तो प्रश्न नंबर दस भी आप आसानी से समझ गए होंगे। प्रश्न नंबर दस के बाद आता है प्रश्न नंबर ग्यारह। प्रश्न नंबर ग्यारह आपके सामने दिया है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से विलुप्त जंतु प्रजाति हैं? ऑप्शन ए डोडो पक्षी, ऑप्शन बी कौवा, ऑप्शन सी हाथी, ऑप्शन डी टाइगर। दोस्तों आप सबको मालूम होगा कौन विलुप्त प्रजाति है इसमें। अभी कौवा आपको देखने को मिल जाता है, हाथी भी देखने को मिल जाता है, टाइगर भी मिल जाता है, लेकिन डोडो पक्षी जो एक नाम की पक्षी है ये अभी विलुप्त हो चुकी है, ये नहीं मिल रही है। तो option A is correct answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, तो क्वेश्चन भी आप पढ़ के अपना खुद का आंसर दे सकते हैं कि क्या आंसर होगा। ओके दोस्तों, अब ग्यारह नंबर प्रश्न के बाद आता है प्रश्न नंबर बारह। प्रश्न नंबर बारह दिया है कायिक जनन पाया जाता है। ऑप्शन ए आलू में, ऑप्शन बी गेहूं में, ऑप्शन सी नीम में, ऑप्शन डी मटर में। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, यानी आलू में जो होता है कायिक, कायिक जनन पाया जाता है। Option A is right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर बारह के बाद आता है प्रश्न नंबर तेरह। प्रश्न नंबर तेरह दिया हुआ दोस्तों, आप नर और मादा युग्मक के संयोजन को कहते हैं। नर और मादा यानी स्त्री और पुरुष के मिलन को क्या कहा जाता है? ओके दोस्तों, तो यहाँ ऑप्शन ए दिया परागन कन, ऑप्शन बी दिया निषेचन, ऑप्शन सी दिया है मुकुलन, ऑप्शन डी दिया है बीज बीजाणु। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आप सबको मालूम होगा, टेंथ क्लास के स्टैंडर्ड का एक क्वेश्चन है, तो इसको निषेचन बोलते हैं। जब स्त्री पुरुष का मिलन होता है नर और मादा का, तो उस संयोग को निषेचन बोलते हैं साइंस की भाषा में। ओके दोस्तों, तो option number B is correct answer हो जाएगा। प्रश्न नंबर तेरह के बाद आता है प्रश्न नंबर चौदह। प्रश्न नंबर चौदह आपके सामने दिया है कि एक लिंगी पुष्प है। एक लिंगी पुष्प क्या होता है? जिसमें एक ही लिंग हो। ओके दोस्तों, तो ऑप्शन ए दिया है मक्का, ऑप्शन बी दिया है सरसों, ऑप्शन सी गुलाब, ऑप्शन डी दिया है पिटूनिया। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, यानी मक्का जो है वो एक लिंगी पुष्प है। Okay, option A is right answer हो जाएगा। ओके, प्रश्न नंबर चौदह के बाद आता है प्रश्न नंबर पंद्रह।
प्रश्न नंबर पंद्रह दिया है, द्विलिंगी पुष्प निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन ए पपीता, ऑप्शन बी मक्का, ऑप्शन सी ककड़ी, ऑप्शन डी सरसों। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी सरसों जो होता है द्विलिंगी होता है, द्विलिंगी पौधा होता है। ओके दोस्तों, ये बहुत सारा आप देखे होंगे, एक ऐसे पत्ता रहता है उसमें बहुत सारे सरसों का बीज रहता है, वो छोटे छोटे दाने रहते हैं, यानी ये द्विलिंगी पुष्प होते हैं सरसों। ओके, सरसों आप सब देखे होंगे तो आपको मालूम होगा। पंद्रह नंबर प्रश्न के बाद है तो प्रश्न नंबर सत्रह, ओ सॉरी सोलह, सोलह दिया हुआ है दोस्तों, रक्त प्लाज्मा में जल की लगभग मात्रा होती है। सत, ऑप्शन ए सत्तर परसेंट, ऑप्शन बी नब्बे परसेंट, ऑप्शन सी दस percent, option D, option D आपका पैंतालीस परसेंट। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नब्बे परसेंट। जो रक्त प्लाज्मा में जल की लगभग मात्रा होती है वो नब्बे परसेंट होती है, नाइन्टी परसेंट होती है। ओके दोस्तों, ये भी क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। अब देखिए प्रश्न नंबर सत्रह क्या दिया है, तो एक वयस्क व्यक्ति का हृदय एक मिनट में कितने बार धड़कता है? तो ऑप्शन ए पचास बार, ऑप्शन बी बहत्तर बार, ऑप्शन सी सौ बार, ऑप्शन डी एक सौ बीस बार। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर सी दिया है, जबकि बहत्तर होना चाहिए, यानी एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। ओके दोस्तों, एक वयस्क आदमी का जो हृदय होता है वो वयस्क का, सॉरी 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 वयस्क का सौ बार धड़कता है। ओके, और जो मीडियम में जो रहते हैं उनका बहत्तर बार धड़कता है। ओके, जो नॉर्मल बच्चे रहते हैं, जो बच्चे जन्म लेते हैं उनका एक सौ एक सौ बीस बार धड़कता है। ओके दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर आपका सौ ही होगा। ये जो दिया हुआ है ये सही दिया हुआ है। ओके, वयस्क की बात किया है तो सौ यानी option number C is right answer हो जाएगा। आप क्वेश्चन को आसानी से पढ़ पढ़ लीजिएगा क्या कहना चाहता है, फिर आपको टिक लगाना है। आपको लगेगा सब सही है, लेकिन करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी ही होगा। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर सत्रह के बाद आता है प्रश्न नंबर अठारह। प्रश्न नंबर अठारह दिया है कि लाल रक्त कणिकाओं में निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? लाल रक्त कणिकाएं जो होती है उसको किस नाम से जाना जाता है? बीबाणु, बिंबाणु, पल्स, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी। तो दोस्तों आरबीसी जो होता है red red blood cell, white blood cell. तो आप इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C is a right answer हो जाएगा। क्या किस नाम से जानते हैं? तो रेड ब्लड सेल के नाम से लाल रक्त कणिकाओं को आरबीसी के नाम से जानते हैं। ओके दोस्तों, तो option C is right answer हो जाएगा। अब प्रश्न नंबर उन्नीस दिया हुआ आपके सामने कि एनीमिया रोग होने पर शरीर में किस चीज़ की कमी होती है? एनीमिया जो रोग होती है खून की कमी की वजह से होता है। तो ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। ऑप्शन ए रक्त में हीमोग्लोबिन की कमी, ऑप्शन बी विटामिन की कमी, ऑप्शन सी जल की कमी, ऑप्शन डी खनिज व लवणों की कमी। तो दोस्तों आपको बताया रक्त की कमी की वजह से, यानी option number A is right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं रक्त में हीमोग्लोबिन यानी खून की कमी जब होता है तब एनीमिया रोग होता है। ओके दोस्तों, option A is right answer हो जाएगा। प्रश्न नंबर बीस आपके सामने दिया हुआ है कि मादा एनाफ्लीज मच्छर जब काट लेता है तो उससे कौन सा रोग होता है? जो माटा मादा एनाफ्लीज होता है मच्छर होता है, मच्छर काटने से कौन सा रोग होता है? साफ सुथरा वर्ड में पूछा जाता है। तो ऑप्शन आपके सामने दिया है ए एड्स, ऑप्शन बी दिया है कैंसर, ऑप्शन सी दिया है मलेरिया, ऑप्शन डी दिया है डेंगू। तो दोस्तों आप सबको मालूम होगा कि मादा एनाफ्लीज या मच्छर काटने से कौन सा रोग होता है, तो मलेरिया होता है। ओके दोस्तों, कौन, तो option C is right answer हो जाएगा, मलेरिया हो जाएगा। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर और एड्स, कैंसर, मलेरिया, डेंगू, तो आपका malaria is right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, और सब का जो है अलग अलग रोग होते हैं तो उसको भी आप पढ़ के जाइएगा। ओके दोस्तों, अब प्रश्न नंबर इक्कीस आपके सामने दिया हुआ है कि चर्म रोग के उपचार में प्रयोग किए जाने वाले वाला रेडियो आई आइसो आइसोटोप है। ऑप्शन ए रेडियो सीसा, option B radio cobalt, option C radio phosphorus, option D radio iodine. तो दोस्तों रेडियो फास्फोरस जो होता है उसका उपयोग किया जाता है चर्म रोग के उपचार के लिए। ओके दोस्तों, यानी option C is a right answer हो जाएगा। प्रश्न नंबर इक्कीस के बाद आता है प्रश्न नंबर बाईस। प्रश्न नंबर बाईस आपका दिया हुआ, बहुत अधिक ऊंचाई पर मनुष्य की लाल रुधिर कणिकाओं का ऑप्शन ए का आकार बढ़ जाता है, ऑप्शन बी की संख्या बढ़ जाती है, ऑप्शन सी का आकार छोटा हो जाता है, ऑप्शन डी की संख्या घट जाती है। तो लाल रुधिर कणिका यानी आर बी सी यानी लाल रक्त कणिकाओं की जो होती है, इसमें आपको बताना है क्या बढ़ जाता है क्या घट जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी की संख्या बढ़ जाती है। ओके दोस्तों, तो option B is right answer हो जाएगा। प्रश्न नंबर तेईस आपके सामने दिया हुआ है, देखेंगे बड़े ध्यान से, बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि आधुनिक चर्म शोषण शोधन आधुनिक चर्म शोधन उद्योगों में ऐसी कौन सी भारी धातु पाई जाती है जो विषैले होती है? Option A nickel, option B जस्ता, option C chromium, option D सीसा। तो दोस्तों ऑप्शन सी यानी क्रोमियम जो होता है सी आर, ये पाया जाता है चर्म शोधन उद्योगों में। ओके दोस्तों, जो विषैला होता है, option C is right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर चौबीस आपके सामने दिया हुआ है कि स्ट्रांसियम लवण के द्वारा बुनसेल ज्वाला को कौन सा रंग प्रदान करता है? ऑप्शन ए नीला हरा, ऑप्शन बी सेब का हरा रंग, ऑप्शन सी किरमिजी लाल, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यानी किरमिजी लाल। ओके, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा Kirmiji Lal, option number C is right answer हो जाएगा। अब प्रश्न नंबर पच्चीस आपके सामने दिया हुआ है कि कृत्रिम सैटेलाइट के अंदर, कृत्रिम सैटेलाइट के अंदर व्यक्ति भारहीन महसूस करता है क्योंकि पृथ्वी के अं-, के आकर्षक, आकर्षण का ऑप्शन ए उस स्थान पर शून्य होता है, ऑप्शन बी चंद्रमा के आकर्षण के बल द्वारा संतुलित होता है, ऑप्शन सी अभिकेंद्र, अभिकेंद्र बल के समान होता है, ऑप्शन डी सैटेलाइट के विशेष डिजाइन के कारण प्रभावहीन होता है। तो option number C is a right right answer हो जाएगा, अभिकेंद्र बल के समान होता है। ओके दोस्तों, option C is a right answer हो जाएगा। प्रश्न नंबर छब्बीस दिया है। तो दोस्तों छब्बीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है कि आधुनिक शक्तिशाली चुंबक किससे बनते हैं? ऑप्शन ए लौह यौगिकों से, ऑप्शन बी लौह चुंबकीय पदार्थ से, ऑप्शन सी एल्युमिनियम कोबाल्ट एवं निकिल के मिश्र धातुओं से, ऑप्शन डी आपका लोहा कोबाल्ट एवं निकिल, ऑप्शन डी लोहा कोबाल्ट एवं निकिल के मिश्र धातुओं से।
अच्छा अभी का सर्दी।
ओके दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C aluminium cobalt एवं निकिल के मिश्र धातुओं से बनाए जाते हैं चुंबक। ओके दोस्तों, जो आधुनिक शक्तिशाली होते हैं। प्रश्न नंबर छब्बीस के बाद आता है प्रश्न नंबर सत्ताईस कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले घटी, घटी थी? तो ऑप्शन ए अल्बर्ट आइंस्टाइन ने सामान्य आपेक्षिकता सिद्धांत प्रस्तुत किया, ऑप्शन बी मैक्स प्लैंक ने क्वांटम सिद्धांत का प्रतिपादन किया, ऑप्शन डी सी मार्क मार मार्कोनी ने प्रथम बेतार सिग्नल भेजा, ऑप्शन डी मैडम क्यूरी प्रथम महिला नोबेल पुरस्कार विजेता बने। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मार्कोनी ने प्रथम बेतार सिग्नल भेजा। ओके दोस्तों, तो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। प्रश्न नंबर अट्ठाईस आपके सामने दिया हुआ दोस्तों कि फोटोग्राफी में फोटोग्राफी में मुख्य रंग कौन सी होते हैं? तो ऑप्शन ए लाल नीला पीला, ऑप्शन बी लाल पीला हरा, ऑप्शन सी लाल नीला हरा, ऑप्शन डी नीला पीला हरा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ये देखेंगे तीनों ऑप्शन हरा हरा दिखा रहा है, तो तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा लाल नीला हरा, यानी option number C is a right answer हो जाएगा। जो फोटोग्राफी में मुख्य रंग होते हैं लाल भी होता है, नीला भी होता है और हरा भी होता है। Option number C is a correct answer हो जाएगा। ऑप्शन अब प्रश्न नंबर उनतीस आपके सामने दिया है कि दोस्तों जब नींबू के रस को रख खाने के सोडे पर डाला जाता है, यानी नींबू का जो रस है उसको खाने के सोडे पर डाला जाता है, तब उसमें तेज उत्फुल्लन होता है। तेज उत्फुल्लन होता है, क्या होता है? तो हाइड्रोजन होता है, ऑक्सीजन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, इनमें से कोई नहीं। तो क्या होता है? तो आपको इसमें चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन क्लिक करना है। तो option number C is right answer हो जाएगा, यानी कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो खाने के सोडे पर जब डाला जाता है नींबू को तब उत्फुल्लन होता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड यानी option number C is right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर उनतीस के बाद आता है प्रश्न नंबर तीस। प्रश्न नंबर तीस दिया है कि निम्नलिखित में से किस कोटि के फोटो प्रिंट की जीवन अवधि सबसे लंबी होती है? तो ऑप्शन ए फिक्सर वाले रंगीन प्रिंट, ऑप्शन बी फिक्सर के बिना रंगीन प्रिंट, ऑप्शन सी श्वेत श्याम प्रिंट, ऑप्शन डी कंप्यूटर विकसित श्वेत श्याम प्रिंट। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर सी, ओके, श्वेत श्याम प्रिंट। ये क्वेश्चन भी आप समझ में आ गए हो गए। ये सारे क्वेश्चन टेंथ स्टैंडर्ड के हिसाब से लिए गए हैं साइंस के, और सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर इकतीस आपके सामने दिया हुआ है, ताप उपक्रम होता है धनात्मक ह्रास पर, ऋणात्मक ह्रास पर, ऑप्शन नंबर सी तटस्थ अवस्था में, इनमें से कोई नहीं। जो तापक्रम होता है किस अवस्था पर उपक्रम होता है? तो धनात्मक, धनात्मक ह्रास जो होता है उसके उसमें होता है। ओके दोस्तों, धनात्मक ह्रास जब होता है तभी ताप उत्क्रम होता है। Option number A is right answer हो जाएगा। प्रश्न नंबर बत्तीस आपके सामने दिया हुआ है दोस्तों, किसी मनुष्य के लिए स्वच्छ हवा की कितनी मात्रा आवश्यकता होती है? ऑप्शन ए दिया हुआ है एक हज़ार घन फीट वायु प्रत्येक बीस मिनट में, ऑप्शन बी एक हज़ार घन फीट वायु प्रत्येक बीस सेकंड में, ऑप्शन सी एक हज़ार घन फीट वायु प्रत्येक दस मिनट में, ऑप्शन नंबर डी एक हज़ार घन फीट वायु प्रत्येक दस सेकंड में। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आपका यहाँ ऑप्शन नंबर डी, यानी दस सेकंड के अंदर ही आपको कितना एयर चाहिए, तो आपको दस सेकंड के अंदर एक हज़ार घन फीट वायु प्रत्येक दस सेकंड के अंदर आपको चाहिए, यानी option number D is right answer हो जाएगा। हवा जो होती है एक हज़ार घन फीट वायु दस सेकंड में मनुष्य को स्वच्छ हवा की आवश्यकता होती है। Option number D is right answer हो जाएगा। अब प्रश्न नंबर तैंतीस दिया हुआ आपके सामने कि रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेशन वह प्रक्रिया है जिससे एक ऑप्शन ए कीटाणु मर जाते हैं, ऑप्शन बी कीटाणुओं की वृद्धि दर घट जाती है, ऑप्शन सी कीटाणुओं की कार्यक्षमता रुक जाती है, ऑप्शन डी कीटाणुओं का प्लाज्मा बन जाता है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी कीटाणुओं की वृद्धि दर घट जाती है। Option number C is Option A B is right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर तैंतीस के बाद आता है प्रश्न नंबर चौंतीस, एशिया की विशालतम परिवर्तित दूरबीन कहाँ है? एशिया जो है, एशिया महाद्वीप में हर कोई आता है, इंडिया आता है, सबसे बड़ा द्वीप एशिया महाद्वीप है। इसमें पूछा गया है कि एशिया के विशालतम परि-, परिवर्तित दूरबीन कहाँ है? तो ऑप्शन ए कोई Kodai, Kodaikanal, Ooty, option B Ooty, option C Kavalur, option D Nainital. तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C Kavalur, Kavalur, यानी option C is right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर पैंतीस आपके सामने दिया हुआ है कि वाहन चालान, वाहन चालन हेतु पश्च दृश्य दर्पण, यानी वाहन जो चलाते हैं व्यक्ति उसको पीछे की तरफ दर्पण होता है। कैसा दर्पण होता है? तो साधारण दर्पण होता है, अवतल दर्पण होता है, उत्तल दर्पण होता है, प्रतिलोमित होता है। तो दोस्तों उत्तल दर्पण होता है। उत्तल दर्पण में क्या होता है? छोटी बड़ी वस्तु को छोटा दिखाता है। ओके दोस्तों, साइड ग्लास जो लगे रहते हैं बाइक में या ट्रक ड्राइवर या फोर व्हीलर में, उसमें जो दर्पण लगे रहते हैं उत्तल दर्पण लगे रहते हैं। ओके दोस्तों, तो ऑप्शन सॉरी उत्तल नहीं, हाँ ये उत्तल, option number C is right answer हो जाएगा। और दाढ़ी बनाने के लिए अपन अवतल लेंस, अवतल लेंस, अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं, अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। ओके दोस्तों, तो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? Option number C is right answer हो जाएगा। तो ये भी टेंथ क्लास के स्टैंडर्ड से क्वेश्चन था, आप सब पढ़े होंगे टेंथ क्लास तो आपको याद होगा। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर चौंतीस सॉरी छत्तीस आपसे पूछा गया है कि पनडुब्बिया, पनडुब्बिया पानी में चलती है, उनके इंजन में निम्नलिखित में से किस ईंधन का प्रयोग किया जाता है? जो पनडुब्बी होती है वो पानी में चलती है, उनके ईंधन के लिए किस, किस ईंधन का प्रयोग किया जाता है? उनके इंजनों के लिए किस ईंधन का प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, ऑप्शन ए पेट्रोल, पेट्रोल तथा oxygen, option B diesel, option C battery, option D भाप। तो पनडुब्बी चलाने के लिए क्या आवश्यकता होती है? तो भाप की आवश्यकता होती है, यानी option number D is right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, option number D is right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर सैंतीस आपसे पूछा गया है कि होलोग्राम किसे कहते हैं? ऑप्शन ए आवृत्ति वितरण दर्शाने के लिए ग्राफीय निरूपण, ऑप्शन बी त्रिविमीय M R I, option C एक त्रिविमीय छवि के पुनरुक्त पुनरुत्पादन के लिए फोटोग्राफिक रिकॉर्ड, ऑप्शन डी दिया आपके सामने एक द्रव्य क्रिस्टल प्रदर्शन। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक त्रिविमीय छवि के पुनरुत्पादन के लिए फोटोग्राफिक रिकॉर्ड। ओके दोस्तों, option C is right answer हो जाएगा। प्रश्न नंबर अड़तीस आपके सामने दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा रंग सम्मिश्रण दिन और रात के समय सर्वाधिक सुविधाजनक होता है? तो ऑप्शन ए नारंगी और नीला, उसके बाद दिया है श्वेत और काला, ऑप्शन बी सी दिया है पीला और नीला, ऑप्शन डी दिया है लाल और हरा। तो दोस्तों इसमें ये क्वेश्चन पूछा गया है कि दिन और रात के लिए जो सुविधाजनक रंग होते हैं कौन कौन से होते हैं। दो दो ऑप्शन दिए, दो दो रंग दिए हुए, option number A, option B, option C, option D. तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लाल और हरा जो होता है वो दिन और रात के लिए सुविधाजनक रंग होते हैं। Option number D is right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर उनतालीस आपके सामने दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा द्रव्य सर्वाधिक घनी विस्कासिस होता है। तो ऑप्शन नंबर ए दिया है तेल, ऑप्शन बी दिया है दूध, ऑप्शन सी दिया है पानी, ऑप्शन डी दिया है पेट्रोल। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तेल जो होता है निम्नलिखित में से कौन द्रव्य सर्वाधिक घनी घनी होता है यानी विस्कासी, तो तेल जो है ये ज़्यादा घनी होता है। ओके दोस्तों, यानी option number A is right answer हो जाएगा तेल। प्रश्न नंबर चालीस आपके सामने दिया हुआ है दोस्तों कि हाइड्रोलिक प्रेस में किसका उपयोग किया जाता है। ऑप्शन ए पास्कल का नियम, ऑप्शन बी बर्नौली का नियम, ऑप्शन सी आर्किमिडीज का सिद्धांत, ऑप्शन डी बॉयल का नियम। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी पास्कल का जो नियम होता है वो हाइड्रोलिक प्रेस में उपयोग किया जाता है। हाइड्रोलिक प्रेस आप देखे होंगे जो एयर से चलता है। दोस्तों इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। ओके दोस्तों, और ये मेरे द्वारा साइंस के बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकाले गए हैं, बनाने बनाए गए हैं। तो आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों को शेयर भी करें। ओके दोस्तों, तो ये वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है दोस्तों, तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। जय हिंद दोस्तों।